सभी आंगनबाड़ी सेविका सहायिका मिनी बहनों का अपने all India anganwadi news channel की आज दोपहर 12 बजे की सच्ची खबरों में स्वागत है। आज बात करने वाले हैं उत्तर प्रदेश में आंगनबाड़ी बहनों की। कुछ वो बहनें जो कोर्ट की सहयोग राशि के लिए आगे हैं और उन्होंने सहयोग पहले भी किया, अब भी कर रही। कुछ ऐसे भी लोग हैं जिनको आप हेटर्स के नाम से भी जान सकते हैं और कहने में कोई हर्ज नहीं है। ऐसे वो लोग जो जेब से चवन्नी खर्च करना नहीं चाहेंगे, लेकिन उनको हर मामले में अपने जो है पेंच फंसाने जरूर होते हैं। यानी कुल मिलाकर सहयोग के नाम पर एक रुपया जेब से नहीं जाएगा उनकी, लेकिन सवाल उनके पचासों आएंगे और उनके सवाल भी ऐसे अतरंगी जिनके जवाब भी हम क्या आंगनबाड़ी बहनें ही कमेंट बॉक्स में उन जैसे लोगों को दे सकती हैं। आइए बढ़ते हैं, कौन-कौन और कैसे-कैसे लोग हैं, क्या-क्या कमेंट करते रहते हैं। जैसे कि हम बात करें, यहां पर एक जो कमेंट आया, ये तो हमारी बहनें हैं जिन्होंने जो है गुड मॉर्निंग वगैरह के मैसेज किए हैं। और साथ ही साथ जैसे हम बात करें अगर कोर्ट के सहयोग की राशि को लेकर के, या फिर उससे पहले हम आपको एक जानकारी स्वरूप भी मैसेज बताना चाहेंगे। हमारी ये बहन है जो कि शायद अर्चना नाम इनका लिखा हुआ है। भैया जी गुड मॉर्निंग, मैं मथुरा जो है यहाँ पर मथुरा से हूँ। तीन सौ रुपया जो आया है वो बैनर का है। तो सुबह के वीडियो में बहन ने पूछा था जिनका तीन सौ रुपये आया था कि पैसा ये कैसा है, तो उसी को लेकर बहन ने बताया है कि तीन सौ रुपये बैनर के आए हैं। साथ ही साथ यहां पर आगे कुछ और मैसेज सब आए हैं और इनके अलावा हम आगे बढ़ रहे हैं। जैसे कि यहां पर एक बहन है, आ, नाम लिखा हुआ है शायद सुनील, शायद भाई हो सकते हैं या बहन भी हो सकती हैं, क्योंकि घर के किसी भी सदस्य के नाम से आईडी होगी तो नाम से मैटर नहीं करता। इसमें लिखा है भैया जी मुझे ऑर्डर की पीडीएफ भेजो, सहयोग के लिए हम सभी तैयार हैं। तो ऑर्डर की पीडीएफ भाई एक एक बहन को अलग से भेजी जाए और फिर आप सहयोग करें, तो इतना ना समय हमारे पास है ना ही ये चीजें संभव हैं। ऑर्डर चैनल पर दिखाया जा चुका है अक्षरशः, आप चाहें तो वीडियो को पूरा ध्यान से देख सकती हैं क्या लिखा है, कैसे लिखा है। अब हजारों लाखों बहनें हैं, हर किसी को ये चीजें सेंड कर पाना संभव नहीं है कि एक एक को हम ऑर्डर भेज पाएं और इंतजार करें कि आप ऑर्डर के बदले सहयोग राशि भेजें। जिनको भेजना था वो ऑर्डर आने के पहले पूर्व में भी सहयोग राशि भेज चुकी हैं। और रही बात यहां पर भेजने की, दिखाने की, तो ऑर्डर दिखाया भी जा चुका है। अब आपके पास चला जाएगा तो क्या आप कुछ अलग से कोई बहनें कुछ कर लेंगी? नहीं। साथ ही साथ यहां पर एक ये है, इन्होंने लिखा है कमाई का सब धंधा बनाए हैं, आ, सब जो है कमाई का नया तरीका जो है निकाला है। ये कोई महोदय हैं, इनका अपना ऐसा कहना है। तो भैया आप भी जो है ऐसे ही कर लो, आप भी एक याचिका डाल लो और फिर देख लो कोर्ट के खर्चे कैसे होते हैं, और फिर बैठ जाओ देख लो कौन चवन्नी अठन्नी पांच रुपया दस रुपया बीस रुपया कौन कितना दे रहा है। और जो बातें लोग कहते भी हैं तीन लाख चार लाख बहनें हैं, दस दस एक एक रुपया भी दे देंगी तब भी बहुत हो जाएगा, समझ रहे हैं। लेकिन देता कौन है ये कोई नहीं देखता। वीडियो आप में से ही हजारों लोग देखते हैं, तीस तीस चालीस चालीस हजार लोग एक एक वीडियो देख लेते हैं और उन्हीं में से आप देखते हैं वीडियो, चाहे लाइक करने की बात हो या वीडियो में कमेंट बॉक्स में अपनी समस्या लिखने की बात हो, मुट्ठी भर लोग, सौ लोग भी नजर नहीं आते। तो ऐसे में आप देखते हो यहां पर, और बात अगर आए अपने जेब से पैसा खर्च करने की तो फिर वो आंकड़े और घट जाते हैं। ये कड़वा सत्य समाज का कि यहां पर अपने ही हक के लिए, इनके लिए ही जो लड़ रहे हैं और उनको ही सहयोग राशि एक तो देते नहीं और ऊपर से न देते हुए भी तमाम अपना ज्ञान यहां पर जो है झाड़ते हैं कमेंट बॉक्स में। अब यहां पर एक ये है, इन्होंने लिखा मैं नीलम देवी सहयोग राशि देने को तैयार हूं, लेकिन किस तरह से भेजे मुझे भेजना नहीं आता। बताइए, हमारी ऐसी बहनें हैं जिनका दिल बड़ा है, जो जानती हैं कि हमारे हक के लिए कोई लड़ रहा है और ये सब कर रहे हैं। आज तक मैंने बहुत बार कहा कि आपने कितने कितने पैसे खपाए, कभी धरनों में, कभी इधर कभी उधर, और हर महीने आप विभाग को अवैध वसूली में पैसे देती नजर आती हैं। राशन के नाम पर बहनों से वसूलियां होती हैं, तब कोई किसी को वो ना शोषण दिखाई देता, ना जेब से जाने वाले पैसे दिखाई देते। और वहीं पर अगर बात आए उनके हक की, कुछ भला हो जाए, कोर्ट से लड़ने की बात आए, तो यहां पर तमाम लोग सवाल उठाते। सवाल उठाना भी लाजमी है और ऐसे लोग ही उठाते हैं। मैं फिर कहना चाहूंगा, ऑल इंडिया परिवार के सपोर्टर सवाल नहीं उठाते, हेटर सवाल उठाते हैं। और हेटर का सवाल उठाना उनका एक जीवन का पूरा कर्तव्य समझ लो या जो भी समझ लो कि पैसा जेब से नहीं जाएगा, काम भी हो जाएगा, देंगे कुछ नहीं मिलेगा तो आगे लाइन में सबसे पहले आ जाएंगे। तो भैया लाइन में आइए, आपका स्वागत है। नहीं देने में सक्षम है तो मत दीजिए, हम सब इतना खुद ही सक्षम है ऑल इंडिया परिवार कि वो खुद अपने आप से जो बहनें सहयोगी हैं, जो सहयोग कर रही हैं, वो खुद ही अपना कोर्ट का खर्चा, केस सब अपना देख लेंगी। साथ ही साथ लेकिन हेटरों की जरूरत नहीं है, लेकिन फिर भी वो आएंगे क्योंकि उनको लगता है कहीं बहुत ज्यादा ये लोग नोट छाप लेंगे। तो भैया पिछली बार भी मुश्किल से 1500 या 2000 भी नहीं होगा आंकड़ा लोगों ने जिन्होंने मदद भेजी थी। अब आप समझ रहे हैं कि ये 1500 लोगों ने, और उनमें से कितने कितने लोग थे जिन्होंने अपना, कोई किसी का थोड़ा अमाउंट था, किसी का ज्यादा था, सब ऐसे ही चला। और जगह जगह खर्चे कितने आते हैं वो कोर्ट वाले लोग जानते हैं जो मैदान में हैं और जाते हैं, या कभी केस लड़ा होगा वो भी बड़े केस, वकील भी तरह तरह के होते हैं, फीस भी तरह तरह की होती है। आपका जो केस लड़ रहे हैं महिला बाल विकास विभाग के वो समझ लीजिएगा तमाम केसों को उन्होंने लड़ा है और बेहतर वकील है। अब एक ही हाथ से तालियां नहीं बजती, बहुत कुछ होता है और हर जगह पैसे का ही सब खेल चलता है, जहां पैसा वहां आपकी बात बन पाती है। तो ये चीजें समझने वाले समझ रहे हैं। बाकी यहां पर कहने के लिए तो सबको जो है आजादी है कि कमेंट बॉक्स में आओ और जो मन में आए वो कह करके चले जाओ। देखो हमारी बहनें बहुत सी हैं जो बेचारी तैयार हैं, कुछ हैं जो भेज नहीं पाती, कुछ हैं जो दे चुकी हैं, आगे भी देने के लिए तैयार हैं। संगीता बहन ने लिखा हमने पहले भी जो है हम दे चुके हैं और आगे भी देंगे। तो भैया ऑल इंडिया चलता है सपोर्टर बहनों की वजह से, जो अपने हक के लिए लड़ रही हैं, जिन, जिन्होंने विश्वास जताया है उन भाई बहनों पर जो आगे अगुवाई कर रहे हैं। तो अब ऐसे में उनके ही हाथों में सब कुछ है। ऑल इंडिया को यहां पर इन पैसों से या इन पैसों को अपनी जेब में रखने की शौक है ना तो है ना ही जरूरत है। अब ऐसे में मैं कहना चाहूंगा, हमें हमारे हक का जो मेहनताना है वो हमारा एडवर्टाइज से खुद ही आता है। हमें क्या जरूरत है कि हम बहनों से उनकी मेहनत का पैसा, वो भी कोर्ट के नाम पर, या फिर ये भाई लोग कोर्ट के नाम पर वसूलते नजर आए। वो भी मैंने तो कहा कि तीन लाख लोग हो या दो लाख ही लोग हो, अरे लाखों की तादाद में हो, दो दो दस दस रुपया भी भेज दोगे तब भी हो जाएगा, लेकिन कौन देगा? दो हजार भी लोग सामने नहीं आते हैं जो अपने ही हक के लिए मैदान में आए और दस बीस पचास जो भी बन सके वो दे पाए। अब लोगों को इसमें जरूर लगने लगता कि ये सब ले लेंगे। जैसे आइए आपको दिखाते हैं कि ये महोदय हैं, ये लक्ष्मीपुरवा जो है ग्रुप के नाम से इनका आईडी। आइए इनके कमेंट पढ़ाते हैं, हंसी भी आएगी। इनके पहले सवाल देखिए इनका क्या कहना है। इन्होंने लिखा, अरे जनाब स्क्रीनशॉट की बात छोड़ो, नाम मैटर नहीं करता। सुनील जी के खाते में अब तक कितने रुपए आए हैं और कितने जो है कम रह गए हैं वो राशि बताओ। कोई एक रुपया दे, कोई सौ रुपया दे, कोई पांच सौ दे, सीधी बात बताओ। स्क्रीनशॉट से क्या चेक करना है सुनील जी बताएं कितना अमाउंट आ चुका। स्क्रीनशॉट इसीलिए चेक करना है कि आप जैसे लोग जो रुपया चवन्नी भी ना दें और जिनको ये जानकारियां चाहिए हो कि कितना आ गया, कहीं ज्यादा ना आ जाए, कहीं कितना आ जाए, ये जो है सवाल पर सवाल आपके बने रहते हैं। और मिलाना इसलिए जरूरी है कि आप जैसे लोग अगर पैसा चवन्नी ना भेजें और, और जो पैसा मान लो दस रुपया भेज दें या एक रुपया भेज दें और उसके बाद कहें कि हमने हजार भेजे थे, हमने पांच हजार भेजे थे, तो उसका जवाब दे कौन होगा? आप कह दें हमने एक लाख रुपया भेज दिया था, उसका जवाब दे कौन होगा? स्क्रीनशॉट इसलिए जरूरी है कि पारदर्शिता बनी रहे, किसने कितना पैसा भेजा वो आप सबके सामने आ सके, लिस्टें तैयार हो, हाँ फलाने ने इतना दिया इसलिए, ना कि इसलिए कि वो लोग जो जेब से चवन्नी भी नहीं देते हैं लाइन में पहले आते हैं जहां फ्री का कुछ बट रहा होता है और वहां पर आकर के लग जाते हैं और बाद में कहेंगे सबसे बड़ा योगदान तो हमारा ही रहा, हम ही ने सारा पैसा अपनी जेब से भर दिया, हमने इतने भेजे, हमने उतने भेजे और दिया पता चला कुछ नहीं। तो इसी बात का वो सबूत होता है कि स्क्रीनशॉट भेजना। और इन्होंने एक एक नहीं, इन्होंने चार पांच कमेंट किए हैं और सब इसीलिए कि पैसा खाते में आ गया, क्या फर्क पड़ता है स्क्रीनशॉट भेजने का। स्क्रीनशॉट इसीलिए फर्क पड़ता है कि पैसा जो भेजा गया वो किसने भेजा। आप स्क्रीनशॉट नहीं भेजेंगे तो कैसे पता चलेगा कि पैसा आपने भेजा। और यहां पर पैसों को लेकर कोई हेरा फेरी ना हो, इसीलिए ये इतनी मेहनत की जा रही। वरना किसको पड़ी है सुबह से शाम तक इंतजार करें कि जो पैसा आया ये किसने भेजा है, उसका नाम लिखा जाए, कौन है, कितना है। समझ रहे हैं? ये पारदर्शिता के लिए ही ये सब किया गया और इसमें करने में ना सुनील जी को कोई शौक है ना हमें कोई शौक है। कोई नहीं चाहेगा कि जो इतना माथा पच्ची क्यों करें, करी इसलिए जाती है कि पारदर्शिता बनी रहे, मेहनत का बहनें पैसा दे रही हैं और आप जैसे लोग अगर पैसा ना दें जो लोग और वो सवाल करें कि यहां पर आ, बाद में कहें हमने भेजा था, तो उसका क्या सबूत है आपने भेजा था? अब हमारे पास नहीं होगा, हम लिखेंगे नहीं, सुनील जी को अगर भेज रहे हैं वो लिखेंगे नहीं, तो फिर आपकी स्क्रीन तक कैसे आएगा किसने कितना दिया? या मान लीजिएगा आप में से किसी बहन ने दे दिया और वहां पर उनको पता ही नहीं किसने क्या दिया, तो कितना अमाउंट पहुंच गया कौन जानेगा। तो पारदर्शिता इसीलिए जरूरी है, खाते में क्या क्या जा रहा है और कौन कौन बहनें दे रही हैं वो पता चले, और ये पता चले कौन से लोग हैं जो अपने हक के लिए आगे आए हैं दे रहे हैं, और कौन से वो लोग हैं जो मुंह पर टेप लगा करके चुप्पी साधे बस उंगलियां चला रहे हैं कमेंट बॉक्स में और लिख रहे हैं कि जो है मानो जैसे सारा कुछ उन्हीं ने पूरा कर दिया हो। तो ये चीजें हैं और बहुत बहुत इन्होंने कमेंट कर डाले हैं यहां पर बस एक ही चीज को लेकर कि स्क्रीनशॉट की क्या जरूरत है। स्क्रीनशॉट इसीलिए जरूरत है कि पता चले किसने दिया किसने नहीं दिया, कौन से लोग हैं जो सपोर्टर हैं जो अपने हक के लिए लड़ रहे हैं और मैदान में हैं। ये चीजें जरूरी हैं पारदर्शिता के लिए। इतना तो जो है आंख बंद करके या जिसको जो है दिखाई ना दे केवल सुनाई भी दे वो भी जान जाएगा कि हाँ ये चीज जरूरी है और ये अच्छा हो रहा है। अब आप जो सपोर्टर भाई बहन हैं आप ही बताओ ऐसे हेटरों का क्या किया जाए जो जिनको ये लगता है कि ये चीजें फालतू की हैं कि स्क्रीनशॉट जो है लेना और नाम लिखना ये जरूरी है। ये बेहतर से बेहतर तरीके से भी आप किसी से पूछोगे वो भी कहेगा बहुत जरूरी है भैया। क्यों? क्योंकि कोई कल को सवाल ना उठाए कि हाँ इतना पैसा आ गया था, डकार गए सुनील जी। भाई क्यों सुनील जी को आप कोसोगे? एक तो कोई जिम्मेदारी ले, मुश्किल से कोई लेता है, पैसे जमा करने की जिम्मेदारी मेरे ऊपर दी गई थी कि आप जमा करो, मैंने भरोसा करती हैं, मैंने भी कह दिया। हम हमारे पास खुद ही न्यूज का इतना प्रेशर रहता है, सब कुछ खबरें और टाइम नहीं होता, और वो भी इतना सब अकेले कर नहीं पाएंगे। सुनील जी ने मुश्किल से जिम्मेदारी ली और भरोसा जताया। अब वहां पर सवाल इनको चाहिए कितना आ गया, अरे अभी कितना आ गया, अभी तो जरा सा भी नहीं आया। आ, अभी पूछ लिया जाए इनसे ही तो इन्होंने भी दस रुपया तक नहीं भेजा होगा। हो सकता है वीडियो देखने के बाद शायद किसी को शर्म आ जाए तो वो अपना इनके जैसे हो जो हेटर वो भेज दें ये, ये दिखाने के लिए कि हमने भेजा हमने भेजा, लेकिन वहां भी डेट मेंशन हो जाएगी कि आपने किस डेट में भेजा। लेकिन भरोसा ना हो तो भेजो ही ना। साफ शब्दों में पहले से ही कह रखा है कि जिसको भरोसा है, जो अपने हक के लिए लड़ रहा है, जिसको लगता है कि हमारे हक के लिए लड़ा जा रहा है तो हमें सहयोग करना है तो करे, नहीं करना घर बैठो। किसी के लिए हाथ फैला करके यहां पर अपने सम्मान को या आत्मसम्मान को ठेस पहुंचा करके हमारी टीम काम नहीं करती। हम लोग भरोसे पर जीते हैं और पारदर्शिता के लिए स्क्रीनशॉट, नाम लिखना, लिस्ट बनाना जरूरी है, वो किया जाएगा। और रही बात यहां पर जो चीजों की, हक है उन बहनों का जिन बहनों ने सहयोग किया है और जिनको इससे दिक्कत है वो अपना घर में बैठे आराम करें। ठंडी आ गई है, रजाई ओढ़ो, घर में बैठो, कमरे में, बाहर जाने की जरूरत नहीं है, ना ही कमेंट बॉक्स में आपको आने की जरूरत है। स्वतंत्रता का मतलब यह नहीं है कि आप उन बातों को करें जो ऑल इंडिया चैनल पर पारदर्शिता को खंडित कर रही हो। जैसे कि भाई कोई पैसा दे रहा है तो उसका नाम लिखना, सब लिखना जरूरी है। आपके घर में शादी ब्याह होता है या होगा तो जो भी व्यवहार स्वरूप लोग देते हैं तो क्या आप नहीं लिखेंगे? आप भी तो लिखेंगे, ये सोच करके कि किसने कितना क्या दिया और कौन वो लोग हैं जिनके वहां हम करके जिनको दे करके आए थे और उन्होंने दिया कि नहीं दिया और कितना दिया, ये चीजें हैं। और यहां पर बहुत जरूरी है क्योंकि जिम्मेदारी सौंपी गई है उनको और उनको भी जिम्मेदारियों पर खरा उतरना है। और पिछले कल परसों के वीडियो में भी सुनील जी ने यह बात साफ शब्दों में कही थी कि मुझे मेन जो फिक्र चिंता थी, जो भरोसा जो है जो बना था, जो हमारे ऊपर जो आप सब बहनें, ऐसे हेटर नहीं, जो बहनें जो भरोसा करती हैं उनका भरोसा सुनील जी को जीतना था कि जो भरोसा हम पर बहनें जताती हैं ऑल इंडिया पर, वो भरोसा कायम रहे। समझ रहे हैं शब्दों को? और इसीलिए वो मेहनत करते हैं कि यहां पर स्क्रीनशॉट उनको जरूरी है, नाम वगैरह लिखना जरूरी है। लेकिन ऐसे लोग देखिए, तर्क दिया है यूपी में आंगनबाड़ी सहायिका मिनी मिलकर चार साढ़े चार लाख है, ऐसा उन्होंने कहा। अगर अभी आंकड़ा इनसे मांग ले साढ़े चार लाख है तो आंकड़ा दे नहीं पाएंगे, साढ़े चार लाख है, पौने चार लाख आंकड़ा जाने कब था, उसके बाद न जाने कितने रिटायर हुई। मौजूदा समय में आंकड़े ये बहुत कम हो चुके। और वैसे भी अगर देखा जाए तो क्या इनका तो तर्क है कोई एक रुपया दे, कोई सौ, कोई दो सौ, कोई पांच सौ, तो मुख्य बात बताओ जितनी राशि की जरूरत हो वो मिल गई है या जितनी राशि कम है वो बताओ, पेमेंट भेज दो, स्क्रीनशॉट ना जो है भेजे तो खाते में क्या पैसा नहीं जुड़ता? खाते में पैसा जुड़ता, वो किसका जुड़ा है ये कौन बताएगा? मालिक क्या अंतर्यामी है यहां बैठे सुनील जी की लिख लेंगे कि कौन फलाने ने भेजा? तो पैसा किसका आया, किसने दिया, वो लिखना जरूरी है। पता भी तो चले कि जो जिन्होंने दिया है उन्हीं को सवाल करने का भी अधिकार है। जो अपने हक के लिए लड़ ही नहीं रहे हैं, न चवन्नी जेब से दी है, बातें बड़ी बड़ी हैं पसेरी भर की, और वहां लिखा ना जाए तो वही लोग आगे आए, मैंने तो पांच हजार दिए थे, मैंने तो इक्यावन सौ दिए थे, मैंने तो पांच सौ दिए थे, ऐसे कर करके मैदान में आए तो फिर क्या होगा? समझ रहे हैं चीजों को? तो ऐसे हेटरों को भाइयों बहनों पहचानो और इनको अलग करो। ऑल इंडिया पर ऐसे लोग जो भी कमेंट करते नजर आए उनको आप सब सपोर्टर भाई बहन जवाब दो, सवाल करो, जायज सवाल होंगे, ऑल इंडिया आपकी कद्र करेगा। नाजायज सवाल आप करेंगे वो भी इस तरह से कि यहां पर जो है स्क्रीनशॉट जो है ना मांगे जाएं, नाम ना लिखा जाए, भाई लिस्ट ना बने, तो यह संभव नहीं है। वो जिम्मेदारी जिनके ऊपर है उनको क्या करना है, पारदर्शिता के लिए क्या जरूरी है, वो वो हिसाब से करेंगे, ना कि ऐसे हेटरों के हिसाब से। हमारी बहुत से भाई बहन हैं जो सपोर्टर हैं, उनसे ही ऑल इंडिया परिवार इतना खुद सक्षम है कि वो उन अमाउंट को जमा कर सकता है। ये भली भांति ऐसे हेटर्स समझ लें और जान लें। और रही बात यहां पर पारदर्शिता मामले में, तो जो पारदर्शिता बरती गई थी पिछली बार भी, अभी भी बरती जाएगी। बेशक कड़वा लग रहा हो, किस उम्मीद के साथ ऐसे लोग आए हैं ऑल इंडिया चैनल पर देख रहे हैं, हेट फैलाने के लिए, बहनों को गुमराह करने के लिए। तो आप सब समझ रहे हैं, और ये जीत का भी नतीजा है कि बहनों ने जीत भी हासिल की है कोर्ट से, तो ये भी शायद डर ऐसे हेटरों को सता रहा होगा, या इनमें से कौन ऐसे लोग हैं जो नहीं चाहते कि आंगनबाड़ी बहनें आगे बढ़ पाए या अमाउंट जमा हो पाए या वकील की फीस जाए या फिर ये केस आगे बढ़े, जीते या क्या हो। अब ये जाने अपना, बाकी जिम्मेदारी से टीम काम कर रही है बखूबी, सारी चीजें आप लोगों ने देखी हैं, जानी है। हमारी बहनें साथ हैं ऑल इंडिया के। देखिए सुनीता बहन ने लिखा, सहयोग राशि में दस रुपया देने वाले को भी उन्होंने धन्यवाद भी दिया। साथ ही कहा है कि भैया जी कलेजा होना चाहिए, यहां पर कितने लोग वीडियो देखते हैं और अनदेखा कर देते हैं। ये कड़वा सत्य है भाई, हम कहते तो हैं वीडियो देखते हैं तीस तीस हजार में, कह दो अगर लाइक कर दो, लाइक का तो मामला एक अलग है, पसंद आया तो आपने लाइक किया, नहीं आया तो नहीं किया। मान लो किसी को हमारी खबरें पसंद नहीं, देख ली, अच्छा नहीं लगा वीडियो, लाइक नहीं किया, कोई गिला शिकवा नहीं। कमेंट बॉक्स तो खाली है अपनी समस्या लिखने के लिए, उसमें भी तो कहते हैं अपनी समस्या लिख लो, कुछ तो कर लो, वो भी उनसे नहीं होता। तो फिर समझ में नहीं आता है कि भाई होता क्या है। अपने हक के लिए लड़ रहे हैं, उनके उनके लिए लोग लड़ रहे हैं। अभी नाम डाल देंगे यही महोदय जो ये जो हैं, जो भी हो, या ऐसे और भी विचारधारा रखने वाले जो हेटर्स हो, अगर इनसे कह दिया जाएगा कि क्या आप अभी याचिका पड़ेगी जनवरी में, क्या आप अगुवाई के लिए तैयार हो जाएंगे, आपके नाम से याचिका डाल दी जाए, अभी सारे पसीने सब छूटने लग जाएंगे, कहीं नाम ना आगे आ जाए, क्योंकि नाम जब आगे आता है ना तो अच्छे अच्छों का हवा टाइट होता है। रीजन ये है विभाग का, सरकार का बड़ा प्रेशर, बड़े बड़े अधिकारियों का निदेशालय में जो बैठे हैं उन्हीं चेहरों पर जो है फोकस होता है, जो चेहरे मैदान में लाए जाते हैं। मुश्किल से वो बहनें तैयार हुई जिनके नाम से याचिकाएं डाली गई हैं, और उन पर कितना प्रेशर विभाग से रहता होगा। वो हर एक काम अपना जिम्मेदारी से, समय से सब पूरा करती हैं, ताकि कहीं पर एक रत्तू सा भी कमी ना निकले जिसके बेसिस पर विभाग उनके ऊपर उल्टा कार्रवाई कर बैठे, क्योंकि खुशी थोड़ी होगी विभाग सरकार को। आप उत्तर प्रदेश सरकार के खिलाफ याचिका डाले पड़े हैं और उनके खिलाफ लड़ रहे हैं, सरकारी खजाना खाली होगा और वो भी सरकार जब देना ना चाहती हो तो आप समझ रहे हैं, जब अभी किसी को कह दे आगे आओ, अगुवाई करो, ले लो, तो कोई जिम्मेदारी लेने के लिए तैयार नहीं होगा। और लेंगे भी क्या, और ऐसे लोगों को देगा भी कौन जो ये विचारधारा रखते, इतना भी समझ नहीं है उनको कि स्क्रीनशॉट से क्या होगा, पैसे आ गए उतना ही बहुत, क्या स्क्रीनशॉट नहीं भेजेंगे तो क्या पैसे नहीं पहुंचेंगे? पहुंचेंगे, किसके पहुंच गए ये कौन बताएगा, कितना अमाउंट जमा हो गया ये कैसे पता चलेगा बहनों को, किन बहनों ने कितना दिया, उन बहनों को क्या पता चलेगा कि हाँ हमने इतना भेजा था और हमारा तो वहां कुछ वो वही नहीं, या भेज दिया मुट्ठी भर, भेजते हैं कम लोग, और फिर आपके जैसे या जो नहीं देना चाहेंगे वो सेखी बगाएंगे, हमने दिया हमने दिया, तो पता भी तो चले आपने दिया कि नहीं दिया, जवाब भी तो आपको मिल पाए। तो वो चीजें भी जरूरी हैं, पारदर्शिता बहुत जरूरी है, और उसके आड़े अगर कोई कमेंट करे या आगे आए तो वो बर्दाश्त से बाहर है। ऐसे हमारे बहुत से भाई बहन हैं जिन्होंने अच्छे भी बहुत से कमेंट किए हैं। बाकी आप देखिएगा, इसीलिए मैं कहना चाहूंगा ऑल इंडिया इतना खुद सक्षम है, बहनें सक्षम हैं जो अपनी धनराशि को जमा कर पाएंगी। दो चार छह हेटर्स, उनके कहने से बहनों कुछ नहीं होता। कमेंट बॉक्स में भी अगर आप देखते हैं, क्योंकि मुझे समय नहीं मिलता कि मैं बहुत ज़्यादा ध्यान दे पाऊं या 24 घंटे मोबाइल ही पकड़ के बैठ पाऊं, हर किसी को हर तरह के काम होते हैं। तो ऐसे लोगों को अगर आप कमेंट बॉक्स में देखती हैं तो ऐसे लोगों को क्या करें, सबक सिखाएं। हमारे बहुत से भाई बहन हैं जो नंबर वंबर भी मांग रहे हैं। देखो ये लिखा है, भैया जी न्याय के लिए किस नंबर पर सहयोग राशि भेजें, कृपया गूगल पे नंबर बताने की कृपा करें ताकि हम भी कुछ सहयोग कर सकें। कुसुमलता बहन, देखिए मुझे लगता है इन बहन ने पहले भी सहयोग किया था। तो कुल मिलाकर यही कहना है कि सहयोग करने वाले कर रहे हैं और वो जानते हैं सौ पचास या जो भी उनसे बन सके उतने पैसे देने से सहयोग कोर्ट के नाम पर जो उनके लिए हक के लिए कोई आगे है, लड़ रहा है, कुछ कर रहा है प्रयास, तो उससे कुछ नुकसान हो जाएगा। लेकिन ऐसे लोग जिनको उससे मतलब नहीं है, उनको मतलब है कहीं सुनील जी के पास बहुत पैसा ना हो जाए, आंकड़ा बैठे होंगे जोड़ करके चार लाख बहनें हैं और चार लाख के साढ़े चार लाख उनके हिसाब से लग रहा, तो कहीं ऐसा ना हो दो चार छह करोड़ रुपया वो जमा कर लें या इससे बड़ा भी अमाउंट जमा कर लें और सब ऐसे ही हजम कर लें। भैया देता कोई नहीं है, मैं फिर कह रहा हूं, देखते सब कोई है, पैसे की बात आती है तो जेब खाली करने में कलेजा फट जाता है। और ऐसे में यहां पर फिर हेटर्स और जो ये विचारधारा रखते हैं कि कोर्ट के नाम पर जो है यहाँ पर स्क्रीनशॉट ना भेजा जाए, नाम वाम ना लिखा जाए, ऐसा कुछ वैसा कुछ, जरूरत क्या है, ये सुनील बताएं कि कितना पैसा पहुंच गया, ये चीजें हैं। तो सुनील जी बताएंगे कैसे पहुंच गया, सुनील जी नाम के साथ भी बताएंगे किस किसने दिया है। इससे ज्यादा और पारदर्शिता किसको चाहिए? आपके हिसाब से चीजें नहीं चलेंगी, आपसे भी बेहतर सोच जो है उस हिसाब से चीजें चलेंगी। आज का वीडियो हेटर्स के लिए जो अच्छा रहेगा, दो चार रोटियां हेटर्स आज और ज्यादा खाएंगे। और ऑल इंडिया परिवार के सपोर्टर भाई, आप भी दो चार बातें कमेंट बॉक्स में इन हेटर्स के लिए जरूर लिखना। उम्मीद है और कि आप सब भाई बहन अपने कमेंट बॉक्स में भी आज से ऑल इंडिया परिवार में जो उल्टे सीधे कमेंट करते नजर आए उनकी भी खबर लेते रहना और अपना मोर्चा जो है संभालते रहना। हम सब अपनी जिम्मेदारियों को आगे बढ़ा रहे हैं, निभा रहे हैं, बाकी आप सब अपनी जिम्मेदारियों को आगे लेकर के चलें। और हर बहन से मैंने यही कहा है कि किसी भी बहन को अगर आर्थिक परेशानियां हैं तो जरूरी नहीं है कि आप जो है अपनी आर्थिक परेशानियों को ताक पर रख करके भी सहयोग भेजें। बहनें इतनी खुद ही ज्यादा हैं, अगर वो हर बहनें, मैंने उदाहरण भी सब देकर समझाए, थोड़ा थोड़ा भी देंगी तब भी हो जाएगा। देना सबको चाहिए, लेकिन आप सब समझते हो आपकी ही प्लाकों में तमाम बहनें सहयोगी मिल जाएंगी जो सहयोग के नाम पर कुछ नहीं दे, जो देना चाहेंगी तो वो उनकी व्यक्तिगत सोच है, ना भी देना चाहे ना दे, कोई फर्क नहीं पड़ता।
क्योंकि वो उनकी मर्जी है, उनको भरोसा नहीं है ना दे क्या फर्क पड़ता है। जिन जिनको है, जितनों को है, उतने ही लोग काफी हैं। मैं ये कह रहा हूं वो सौ सौ पचास पचास भी देंगे तब भी हम लोग उस अमाउंट तक पहुंच जाएंगे। खुदा ना खास्ता इस समय मेरा भी हाथ खाली है, तमाम कारण होते हैं, शादी ब्याह का काम था घर परिवार में, इस वजह से, वरना ऑल इंडिया खुद ही इतना सक्षम है कि काफी चीजों को स्वयं से भी कर सकता है अगर चीजें ना हो तो। फिर वही कहना चाहूंगा कि हो जाएगा सबके सहयोग से तो ज्यादा बेटर है, इससे किसी पर ना ही किसी तरह का आर्थिक बोझ आएगा ना कुछ होगा, और हर किसी की सहयोग राशि जाने से अच्छा होता है। आपने तमाम कार्यक्रम देखे होंगे जो आ, समाज में किए जाते हैं, वो वाले जैसे धार्मिक कार्यक्रम हो या कुछ भी हो अच्छा, तो उसमें बेशक पांच दस लिया जाता है, सबसे लिया जाता है चंदे के तौर पर। रीजन उसका ये होता है कि सबकी दुआएं, सबका थोड़ा थोड़ा सहयोग वो जरूरी होता है अच्छे कामों में, तो वही समझ के इन चीजों को आगे बढ़ाया जा रहा है, वरना करने के लिए तो बहुत लोग पड़े हैं और हर कोई लोग एक से बढ़कर एक मिल जाएंगे, पैसे वाले भी हैं, लेकिन फिर भी कोई धार्मिक काम अगर आपके गांव पर जो है क्षेत्र में कहीं होता है तो वहां पर सहयोग जाता है। तो वही सहयोग समझ लो कि अपने हक की लड़ाई है, हम लोग अगर सौ पचास करेंगे भी तो क्या फर्क पड़ता, और वो भी तब जब इतनी पारदर्शिता के साथ में चीजें की जा रही हैं, यहां तक कि स्क्रीनशॉट भी ले लिया जा रहा है, नाम भी लिख लिया जा रहा है और दिखाया भी जा रहा है कि हाँ इन बहनों ने दिया। आप देखने वाले भाई बहन भी उन अमाउंट को जोड़ सकते हैं स्वयं से कि हाँ इतनी इतनी बहनों का सबका नाम आया, अमाउंट आया, इन्हों इन्होंने दिया, कहाँ कहाँ की बहनें हैं, वो भी बेचारी अपना देख पाए कि हाँ मैंने इतना पैसा अपने को जो कोर्ट के लिए दिया। और जिनको जोड़ना हो वो अपना बैठ के जोड़ें, सपोर्टर भी जोड़ सकते हैं कि हाँ इतना अमाउंट जो है हमारा हो गया हम सबका, और वो हेटर्स भी जोड़ लें जिनको लगता हो कि बहुत ज़्यादा उन्होंने सुनील जी ने अपनी जेब भर ली होगी, तो वो भी अपना जोड़ लें। इसीलिए तो स्क्रीनशॉट जरूरी है, और इसलिए भी जरूरी है कि कुछ हेटर्स जो पैसे भी ना दें, सेखियां भी बघारे और सवाल भी करें, तो ऐसे लोगों को जवाब देने के लिए भी वो चीजें बहुत जरूरी हैं। इसीलिए पारदर्शिता बहुत जरूरी है। जितना काम साफ सुथरा करोगे उतना ही जवाब भी दे पाओगे अच्छे लोगों को अच्छाई के साथ, उनका सब सहयोग, उनको जानकारियां कि क्या हुआ, कितना हुआ, अभी तक क्या हुआ, और जिन लोगों के सहयोग नहीं, जिनको कुछ नहीं लेना देना नहीं, ऐसे लोगों को मुंह तोड़ जवाब भी मिल पाए, पता भी चले कि कौन है जो नहीं चाहते आंगनबाड़ी बहनों का भी भला हो। सपोर्ट के नाम पर कुछ नहीं है, सहयोग के नाम पर कुछ नहीं है, लेकिन हाँ जहां कहीं कुछ अच्छा हो रहा हो, चीजें आगे बढ़ रही हो, तो उनको रोकने, टांग खींचने में वो आगे आ रहे हों। हमारी बहुत सी बहनें हैं ऑल इंडिया की जो अब तैयार हो चुकी हैं और कुल मिलाकर एक दो दिन में वो अपना अमाउंट सुनील जी के अकाउंट में पहुंचाना स्टार्ट भी कर चुकी हैं। काफी बहनों ने स्क्रीनशॉट हमें भेजे हैं, मैं बार बार उनको आग्रह करता रहा हूं पिछले भी वीडियो में कि वो सुनील जी को ही स्क्रीनशॉट भेज दें, नाम भेज दें, नाम वाम सब लिखा दें, बहुत जरूरी है। तो इसीलिए बहनों आज का वीडियो मुझे, मैंने अचानक से कमेंट देखा तो मुझे लगा कैसे कैसे लोग पड़े हैं। एक तो अच्छा काम कर रहे हैं हम लोग कि स्क्रीनशॉट मांग रहे हैं, नाम लिख रहे हैं, लिस्ट बना रहे हैं, प्रदर्शित कर रहे हैं पारदर्शिता के लिए, पता चले किसने दिया किसने नहीं दिया।
ऊपर से वो ज्ञान जो है झाड़ रहे हैं कि स्क्रीनशॉट की क्या जरूरत, नाम लिखने की क्या जरूरत, पैसा आ गया काफी है। भाई क्यों काफी है? हम तो ये भी बताएंगे कि किसने दिया, किसने नहीं दिया, कितना दिया, कितना अमाउंट जमा हुआ, हर कोई जाने क्या हुआ। पारदर्शिता जरूरी है। ये भरोसा ऑल इंडिया अपनी सद्बुद्धि से बनाए हैं और अपने हिसाब से चीजों को आगे बढ़ा रहा है और आप सब जानते हो, इसीलिए पारदर्शिता सुनील जी भी पूरी रख रहे हैं कि ऑल इंडिया का भी जो एक भरोसा है बहनों के प्रति वो भी ना जाए। और जितना ऑल इंडिया का भी मैं मानता हूं उतना सुनील जी का भी अपना खुद का भी व्यवहार है बहनों के साथ, वो भी भरोसा करती हैं, जो भी उनके फेसबुक से या उनके ब्लॉग पढ़ती हैं, जो भी जिस तरह से ग्रुपों में जुड़ी हैं, तो उनका भी अपना एक छवि अच्छा है। तो मैं भी चाहूंगा छवि खराब ना हो, इसीलिए मैं भी बराबर कोशिश करता हूं कि वो भी लिस्ट बनाते रहें और वो बनाते भी हैं, हमको भी भेजते हैं। तो हम दोनों अपने ऊपर कोई चीजें ना हो और हर किसी को बेहतर से बेहतर जवाब भी दे पाएं, मजबूती से अपनी बात रख पाएं, कभी कोई दिक्कत ना आए, इस वजह से सारी चीजों को पूरी सूझबूझ के हिसाब से आगे बढ़ रहे हैं। और बहनों जो भी सपोर्टर हैं वो भी समझते हैं कि जो मैं और या सुनील जी कर रहे हैं ये सब पारदर्शिता के लिए वो बहुत ही जरूरी है, अच्छा है। अब इसमें कोई सेंध लगाने की कोशिश करे कि ये ना करो वो ना करो ऐसा ना वैसा, तो भैया अपना ज्ञान अपने पास रखो, हमारे पास बहुत है। हम जो आप अभी सोच नहीं पा रहे हो हम वो सात साल दस साल पहले से सोच रहे थे, समझ रहे हैं। तो इसीलिए हेटर्स को आज काफी कुछ डोज मिल गया है। आज के इस वीडियो को यही रखते हैं, धन्यवाद।